दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार और सत श्री अकाल। इस्तकबाल है आप लोगों का गरीब नवाज चैनल पे। दोस्तों, आजकल हम देख रहे हैं कि आजकल के जो बच्चे हैं, एक तो उनके साथ भूख की जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। बच्चे जो हैं आजकल खाना खाना कम पसंद करते हैं और खाने की जगह पे बाहर की चीज़ें उनको जो दी जाए ना, बाहर का जो स्नैक्स होते हैं, बाहर का ये फास्ट फ़ूड होता है, वो उनको ज़्यादा पसंद आता है। और उसी खाने की वजह से उनकी तबीयत भी खराब होती है और उनका शारीरिक और मानसिक विकास दोनों ढंग से नहीं हो पाते। तो आजकल जो हमारी माताएँ हैं, जो जिनके बच्चे हैं छोटे, वो आजकल इन सब चीज़ों को लेके बहुत ज़्यादा परेशान है कि पहली बात तो बच्चों को समय पे भूख नहीं लगती और दूसरी बात वो खाते भी हैं तो बाहर का खाना खाते हैं, जिसकी वजह से उनकी शारीरिक और मानसिक विकास नहीं हो पा रहा। तो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए आज हम लेकर आए हैं बैद्यनाथ का बालामृत, जो कि एक बहुत पुरानी दवा है, जो कि खास तौर पे 10 जड़ी बूटियों से बनी हुई है। इसमें मुख्य तौर पे 10 जड़ी बूटियां डली हुई हैं, जिसमें विटामिन और कैल्शियम जो है बहुत ज्यादा मात्रा में डाला गया है, जिससे फायदा ये होता है कि एक तो बच्चों की ये भूख बढ़ाता है, ताकि बच्चे प्राकृतिक तौर पे ही उनको अंदर से भूख लगती है और वो खाना खाते हैं ठीक ढंग से। इससे उनकी हड्डियां और मांसपेशियां दोनों मजबूत होती है। इसके साथ साथ जो सबसे बड़ी चीज है वो हमने देखा है कि आजकल के जो बच्चे हैं बाहर के खाने की वजह से जो है ना जल्दी जल्दी उनकी तबीयत खराब होती है। कभी उनको कोल्ड और कफ हो जाता है, कभी उनको जो है बहुत ज्यादा खांसी हो जाती है, कभी पेट संबंधी तकलीफें हो जाती हैं, कभी कब्ज हो गई, कभी पेट खराब हो गया, कभी सर में दर्द हो गया, कभी हल्का सा बुखार आ गया, कभी शरीर में अकड़न या थकावट रहती है। तो बहुत सी जो चीजें बच्चों के साथ रहती है ना, इन सब चीजों का ये समाधान है। मतलब इस दवाई से जो है इनको इस तरह की बीमारियां जल्दी से नहीं लगेंगी। और जब बच्चा स्वस्थ रहेगा, ढंग से समय पे खाना खाएगा, घर का खाना खाएगा, तो उसका विकास जो है वो बहुत आराम से होता है। उस विकास में किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं होती। इसका मैं आपको देखिए फार्मूला भी दिखा देता हूं। इसमें जो मुख्य तौर पे 10 जड़ी बूटियां डाली गई हैं, उसमें Mulethi है, Atees है, नगर मोका Nagarmotha है, Anantmool है, Haritaki है, Ajowain है, Vach है और Baividang है। और ये बैद्यनाथ की आज की नहीं, काफी पुरानी जो है ये दवा है और इस दवा का जो असर है वो सालों से ही चला आ रहा है। ऐसा नहीं है कि ये दवा आज की कोई नई दवा है और मार्केट में अभी लॉन्च है, नहीं, ये बैद्यनाथ की लगभग 35 से 40 साल पुरानी, बहुत पुरानी जो है दवा है जो मार्केट में आसानी से भी मिल जाती है। इसकी लेने की जो विधि है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसको आप देखेंगे नीचे लिखा हुआ है, इसको दो से आठ साल या दस साल तक का बच्चा जो है, बारह साल तक का जो है आप उस बच्चे को दे सकते हो। और जो छोटा बच्चा है उसको एक स्पून देना पड़ता है दो बार, एक बार सुबह और एक बार उसको रात को खाना खाने के बाद। और अगर बड़ा बच्चा है दस साल, बारह साल, चौदह साल का, तो उसे दो चम्मच जो है वो दिया जा सकता है खाना खाने के आधा घंटे के बाद, या फिर आप उसे खाना खाने से आधा घंटा पहले भी दे सकते हैं, ताकि जो है ये फायदे दोनों तरह से करता है। अगर उसको पहले दोगे तो बच्चे की भूख निकल के आएगी, और अगर बाद में देंगे तो जो है बच्चे की पाचन क्रिया अच्छी रहेगी, उसका खाना जो है वो ढंग से उसका डाइजेस्ट हो जाएगा और साथ में उसे किसी भी तरह की तकलीफ नहीं होगी। अब मैं आपको ये दिखा देता हूं कि ये देखने में किस तरह से है। ये बॉटल तो आप लोगों ने देख ही ली है। एक तो ये बिल्कुल मीठी होती है, तो बच्चे जो हैं इसे बहुत आराम से पी लेंगे। इसमें कभी भी कोई बच्चा जो है वो कोई परेशानी नहीं करता। देखिए मैंने बॉटल जो है एक खोल रखी है, ये देखिए इस तरह की ये लाल रंग की होती है, ये आप देख सकते हैं, ये लाल रंग की होती है और बिल्कुल इसका मीठा टेस्ट होता है, तो टेस्ट में किसी तरह की परेशानी नहीं है। इत्मीनान से आप इसे बच्चे को देंगे और बच्चा ले लेगा, इसमें दवाई जैसा कुछ भी नहीं महसूस होता बच्चे को। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की जानकारी बैद्यनाथ बालामृत के ऊपर, और इसकी कीमत भी कुछ नहीं है। ये 200 सौ एम एल की बॉटल मात्र पचहत्तर रुपए के आसपास आती है, और ये आराम से किसी भी केमिस्ट की दुकान पे, किसी भी आयुर्वेदिक, यूनानी, किसी भी दुकान पे आपको बहुत आराम से मिल जाएगी। ज्यादा परेशानी की जरूरत नहीं है। अगर फिर भी कोई परेशानी हो तो आपके लिए बुकिंग का लिंक नीचे दे दिया गया है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप इसे अपने बच्चे को पिलाएंगे। आजकल इम्तिहान का भी समय चल रहा है, बच्चों को देंगे तो बच्चों को कैल्शियम, मिनरल, आयरन वगैरह किसी तरह की कमी नहीं होगी। पढ़ाई में बच्चा आराम से मन लगा के पढ़ाई करेगा और साथ में उसका शारीरिक और मानसिक विकास भी होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही हो तो अपने दोस्तों के साथ और अपने रिश्तेदारों के साथ इसे शेयर करें। अभी के लिए खुदा हाफिज, शब खैर।